स्रेई शिवाय नमस्तों भेहम हम सबको पता है कि सावन का बहुत ही पवित्र महीना चल रहा है और आ गया है भगवान गनेश का दिन यानि कि सावन की चतुरुथी का बहुत ही विशेसा दिन है और अगर आप पे घर में कोई भी ऐसा विक्ति है जिसको बीमारी पीछा ही नह खाके होती है तो ये विडियो आपके लिए है बस आपको कड़वे नीम के नौ पत्ते लेने है छोटा सा उपाय करके देखेगा इस सावन महीने की चतुरुथी तिथी पे आप पी घर से वो बीमारियां कहां गायब हो जाएंगी आपको खुद भी पता नहीं चलेगा ठीक जब भी हमें कोई उपाय करना होता है दवा के और शदी के तोर पे लेना होता है तो हमेशा कड़वी नीम लेना चाहिए इसलिए आपको नौ कड़वी नीम के पत्ते लेने ठीक है ना, क्या करना है, अब महाद्योकिक सबसे प्रिये चीज भी लेनी है, और वो है बेल पत्र, एक बेल पत्र लेना, बहुत ही प्यारी से सुन्दर सी, मेरी बात बहुत ध्यान से सुनिएगा, आपके पास में ये कलश है, है ना कलश, इस कलश में आपको जल भरना, ठीक उन नौर कड़वे नीम के पत्ते को डाल देना, जो एक बेल पत्र है, उसको मत डालना, उसको अभी अपने पास में रखना, ठीक, जो विक्ति आप पे घर में बीमार पड़ा हुआ है, इस सावन महीने की चतुरती दिती पे, शाम के टाइम पे प्रदोशकाल में, उसके कम अमरे में इस कलश को ढख करके रख देना, ठीक किसी प्लेट किसी कटोरी से रखना, जिस प्लेट जिस कटोरी से ढखोगे, इसी प्लेट के ऊपर जो एक बेल पत्र मैंने आपको दिखाया था, उस बेल पत्र को रख देना, फिर वहां से आप हट जाना, अपना आराम से जा खाना पीना सो जाना अगले दिन फिर आप सुबह सोके उठेंगे पंचमी दिधी ठीके ना सो करके जब उठना फिर सबसे पहला काम होगा सनान वगारा करके सबस्षो के आना फिर आप इसकलश को उठाना इसके ऊपर की जो एक बेल पत्र होगी इस बेल पत्र को भी उसी कलश के अंदर जल के अंदर डाल देना जो विक्ति घर में आपके बीमार पड़ा है उसके हाथों से एक बार इस कलश का इस पर्स कराना टच कराना पूरे घर में घूमने के बाद में आपको फिर उसी नीम पेंड के नीचे जाना होगा जहां स नीम का पत्ता लाए अब वहां नहीं जा सकते हो मालो आप खरीद के लाए हो तो जो भी घर के आसपास में नीम का पत्ता पेंड हो उस पेंड के नीचे जा करके आप पूरा का पूरा जल समर्पत कर देना जिस विक्ति को बीमारी है उस विक्ति का नाम और गोतर बोल के जो भ पिर नौरात्र की चतुर्थी तिथी पे, साल में सिर्फ दो बार, नौरात्र की चतुर्थी या फिर सावन की चतुर्थी तिथी पे सुपाई को कर लेता है, उनके घर में कभी कोई बीमारी परवेश नहीं करती है, हमेशा उनका पूरा परिवार सच और निरोगी रहता है, करके देखीगा बहुत special सा और प्यारा सा ये उपाय था, आसान सा भी था, कुछ करना ही नहीं आपको, तो यहाँ पे हम लोग ने पहले उपाय की बात कर ली है, आगे बढ़ते हैं अब इस वीडियो के हम लोग अपने दूसरे उपाय की तरफ जो की आपको करना है शमी के पत अगर आपके घर में मालक्षमी का वास नहीं है, धन को लेके परिशान हो, समपदा ही घर में नहीं टिकती है, तो आप इस उपाय को करेंगे, ठीके ना, उसके लिए आपको जरूत होगी सिर्फ और सिर्फ एक शमी के पत्ते की, इससे जादा मत लेना, ठीके सिर्फ एक शम बत्ती का लगाते हैं, लेकिन इस उपाय में थोड़ा सा परिवर्तन है, यह उपाय हम भगवान गनेश के लिए लगा रहे हैं, और देवता के लिए लगाने पे हमें कौन से बत्ती लगानी होती है, गोल बत्ती का दिया, कई बार बता है आपको, तो आपको गोल बत्ती ल जो भी पूजन पाट करना हो, जो भी शिवलिंग के उपर समर्पित करना हो, जल वगेरा, धतूरा, जो कुछ भी आप ले करके हो, सब समर्पित करना, समर्पित करने के बाद जब आप अपने पूजन करके बाहर निकलोगे तो महादेव की चोखट में जराएगी, अरे जल बत्ति का, उस गोल बत्ति के दीपक को मयूर ध्वज, किसके नाम से जलाना है, मयूर ध्वज के नाम से अगर आपने जला दिया चतुर्थी तिथी पे, तो आप पे घर में कभी भी धन संबदा की कमे नहीं हो सकती, हमेशा मालक्ष्मी का वास, रिद्धि सिद्धी का आप पे घर में हमेशा बना हुआ होगा है ना, भगवान गनेश को हम लोग विगन हर्ता बोलते हैं, हमारे जीवन के, हमारे लाइफ के, जो भी विगन होते हैं, भगवान गनेश दूर करते हैं, तो आपको इस उपाय को करना ही करना, ठीक है ना, तो दो उपाय की आपको बाद समझ में आ गई होगी आगे बढ़ते हैं अब इस वीडियो के हम लोग अपने तीसरे उपाय के तरफ और ये जो तीसरा उपाय है वो आपको करना होगा इत्र के साथ में ठीक है न देखो अब इस इत्र के उपाय से क्या होता है जब भी मैं कोई भी सुगंधित चीज आ जगड जाएगा जगड जाएगा तो घर में अगर लडाई जगडे का माहोल होता है आपको लेना होगा इस तरीके से इत्र है न पांस-दस रुपए में मार्केट में मिल ही जाएगा तो आपको इत्र लेना इत्र के साथ में फिर से हमें जरूत पड़ेगी एक शमी के पत् अब जो मैंने आपको इत्र दिखाया ना उस इत्र की कुछ बून 5-7-10 बून जो भी है आपको इस कलश के अंदर डाल देना जो आपके पॉस में मैंने शमी का पत्ता दिखाया उस समी के पत्ते को भी डाल देना जो व्यक्ति आप में घर में क्रोध करता, गुसा करता, लडाई करता, उस व्यक्ति का नाम और गोत्र बोलके आपको कुंद केशवर महा देओ, फिर से बोल रहा हूँ, कौन से महा देओ, कुंद केशवर महा देओ के नाम से पूरे घर में इस कलश को लेके घूम लेना, सिर् विक्ति का नाम और गोत्र फिर से बोल करके और कुंद केश्वर महादयो के नाम से पूरा का पूरा जल महादयो के शिवलिंग के ठीक उपर आपको समध्पत करना है यही जल बहता हुआ जलाधारी से नीचे गिरेगा इस जल को आपको रोक लेना है थोड़ा सा और इसे लेक अगर में नहीं आ सकती ठीक है ना तीन उपाएं आपको समझ में आ गए है एक बहुत ही छोटा सा आसान से उपाएं की बात करने जा रहे है लेकिन अब आपको छोटा सा काम और करना है और वो काम है जल्दी से कर दीजे वीडियो को लाइक और जिसने अभी तक चैनल को सब सब्सक्राइब नहीं किया तो क्या सोच रहे हो जल्दी से कर दो चैनल को सब्सक्राइब ताकि ऐसी बहुत सारी वीडियो आपको सबसे पहले देखने को मिल पाएं तीक है ना देखो अब एक चीज़ आपको बता दूँ यहाँ पर आपको काला धागा दिख रहा है और यह एक अजीब सा काला धागा दिख रहा है दिख रहा है आपको कुछ गाठ पड़ी हुई है आपको भी ऐसे करना है यह उपाए स्पेशली होगी इच्छा पूर्ती के लिए ना बहुत वरत उपवास कर रहा हो फिर भी नहीं सुन रहे भगवान तो आप इस उपाए को करके वो मिलेगी आपको काला धागा मिलेगा चाहे जिस टाइप का ले लो छोटा ले लो पतला ले लो मोटा ले लो काला धागा ले क्याना उस काले धागी को घर में आपको बैठना है और उसके बाद में जैसे यहां पे देखो गाठ लगी है आपको भी इसमें इसी प्रकार से गाठ ऐसे लगानी है, कितनी गाठ लगाओगे आपको इसमें 14 गाठ लगानी है कितनी गाठ, 14 गाठ अब ऐसे नहीं कि भीया, एक बार गाठ लगाए कि दो बार लगाए, जितनी आपकी इच्छा हो बस अब ये भी ज़रूरी नहीं है जैसे इसमें लगा हुआ है आपको ऐसे लगाना नहीं आपको अपने ही घर पे किसी से लगवाने के ज़रुत नहीं है अपने घर में बैटो ऐसे एक एक गाट लगाते हैं चले जाओ कितनी गाट लगाओगे 14 गाट फिर आप इसको उठाना जिस विक्ति की मनोकामना पूरी यह उपाय, वही विक्ती करेगा घर का कोई भी सदस नहीं गर सकता ठीक है ऑर उस विक्ती को इस धागे को इठाना है आपके घर में भगवान गणेश की फोटो मूर्ती पतिमा हो उनहीं के पास में इस काले धागे को समर्पित करना है विग्न हर्ता भगवान गनेश्य विंती करेंगे प्रातना करेंगे और प्रातना करने के बाद में फिर अगले दिन पंचमी तिथी पे इस काले धागे को उठाना अपने घर में कहीं पर भी सम्हाल करके रख देना जिस कामना से जिस इच्छा से आप इस उपाय को कर रहे हो वो wishes आपकी पूरी जरूर होगी अब बात करते हैं कि भीया कितने दिनों तक इसे रखना है तो आपको इस काले धागे को 14 दिनों तक अपने घर में रखना कितने दिन हैं? 14 दिन जैसे ही 14 दिन पूरे हो जाएं ठीक 14 हमें दिन इसको उठा करके जाना किसी पीपल व्रिक्ष, किसी वट व्रिक्ष के नीचे छोड़ करके चले आना जिस कारण से आपकी इच्छा पूरी नहीं हो पा रही है वो विशेस पूरी जरूर हो जाएंगे तो मैंने कोशिच किए आप सभी को अच्छा समझाने की बाकि वीडियो पसंद आ रही हो तो लाइक करेंगे कुछ पूछना है नहीं समझ में आएं परेशान होनी के जरूरत नहीं है नीचे कोमेंट सेक्षन में पूछेगा मैं पूरी कोशिच करूँगा रेपलाई करने की मेरे जितने भी भाई बहन आज मेरी पहली बार सुन रहे है चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और अगर आपको मुझसे बाते करनी है तो आप में इंस्टेग्राम पर फोलो कर सकते हैं उसके लिए आपको सर्च करना है दे नेचुरल प्लैनेट वन जीरो एट स्री शिवाय नमस्तुभ्य